हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज की रीडिंग में जो है हम देखने वाले हैं आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। आपको पता है कि अभी की रीडिंग हमारी यही टॉपिक पे रहती है, सो वैसे ही आज की रीडिंग हम देखने वाले हैं इसी टॉपिक पे। देखेंगे कि वो क्या कुछ सोच रहे हैं आपके बारे में, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। इसके साथ ही बता दूं कि जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है। और गाइज अगर आप मुझसे personal reading लेना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं, ठीक है। और, और गाइज ये जो ब्रेसलेट है इसका रिव्यू मैं आपको कितना रिव्यू दिखाऊं। आ, आज फिर मैं आपसे एक न्यू रिव्यू शेयर कर रही हूँ, आ, जो कि बड़ा छोटा सा रिव्यू है, लेकिन रिव्यू है। सो, आप जो है उसको भी देखो। देखो ये जो ब्रेसलेट है काफ़ी इफ़ेक्टिव है, ठीक है। इसको मैं चार्ज करके देती हूँ, जिनके लिए भी देती हूँ उनको रिजल्ट मिल रहा है, ठीक। और ये करियर के लिए है, ठीक। दो दो दोनों ब्रेसलेट आप एक दूसरे के साथ पहनोगे तो और ज़्यादा बेहतर है, बट अगर आप एक ही लेना चाहते हो तो आप एक भी ले सकते हो। ये आपके करियर के लिए है, मेंटल हेल्थ के लिए है, करियर के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए है ये ग्रीन वाला ब्रेसलेट, ठीक है। और ये जो पिंक ब्रेसलेट है ये सिर्फ लव लाइफ के लिए मैं दे रही हूँ, आपकी सुंदरता के लिए दे रही हूँ। अगर आप ब्यूटीफुल दिखना चाहते हो, अट्रैक्टिव दिखना चाहते हो, ठीक है, आप चाहते हो कि आपकी तरफ अट्रैक्शन हो, ठीक है, लोगों का अट्रैक्शन हो आपकी तरफ, तो इस ब्रेसलेट का आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। इस ब्रेसलेट के बारे में मैंने आपको बता दिया, चलिए करते हैं स्टार्ट। प्लीज़ गाइड कीजिएगा एंजल्स। ओके, चलिए कार्ड्स निकालते हैं, ठीक है। So bottom of the deck forgiveness का कार्ड, ठीक है। So bottom of the deck forgiveness का कार्ड है, जो कि मुझे बता रहा है कि आपके जो कार्ड्स हैं क्लियर है कि आपके पर्सन, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा रिग्रेट फील कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा। ये इनको जो है अपने जो किया है इन्होंने, जो अपना होता है ना कि अपना अपना कर्म होता है और कर्म करते हैं तो फिर ज़्यादा आगे जाके हमके आ, फील होता है, ठीक है, हमके फील होता है, मतलब ऐसे बोल रही हूँ मैं <laughs> थोड़ा सा ट्विस्ट। तो यहाँ पे जो एनर्जी है मुझे दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपकी रीडिंग के अनुसार से आपके पर्सन को काफ़ी ज़्यादा रिग्रेट फील हो रहा है, काफ़ी परेशान फील हो रहे हैं, अकेलापन फील हो रहा है। और इन्होंने जो किया है वो सबसे बड़ा गुनाह है इस पर्सन को जो है ऐसा फील हो रहा है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है आपके कार्ड्स में, आपके जो कार्ड्स है क्लियरली बता रहे हैं कि आ, आपके जो कार्ड्स है क्लियरली बता रहे हैं कि आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, ये आपको मिस कर रहे हैं, ठीक, काफ़ी ज़्यादा मिस करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक। यहाँ बैलेंस का कार्ड है, यहाँ पे फेथ का कार्ड है, रिजेक्शन, डिसअपॉइंटिंग, डेस्टिनी। सो यहाँ कार्ड्स बता रहे हैं आपके पर्सन के कि आपके जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा ये बैलेंस नहीं हो पा रहा है इनसे, इनका जो रिलेशनशिप है और आपका जो रिलेशनशिप है काफ़ी ज़्यादा ये जो है ना अप्स एंड डाउन वाला चल रहा है। काफ़ी आप दोनों के रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, काफ़ी ज़्यादा बर्डन चल रहा है, काफ़ी परेशानी चल रही है आप दोनों के रिलेशनशिप में। आपके पर्सन ने आपको रिजेक्ट कर दिया है या फिर उन्होंने आपको रिजेक्ट कर दिया। सो थोड़ा सा वो रिग्रेट फील करने वाला, थोड़ा सा वो रिग्रेशन वाला जो है ना एनर्जी मुझे नज़र आ रहा है। रिग्रेट फील होना, थोड़ा सा जैसे कि चीज़ें खो जाना, चीज़ें सही तरीके से नहीं हो पाना, सो वो मुझे नज़र आ रहा है। काफ़ी ज़्यादा बर्डन फील होता हुआ नज़र आ रहा है, काफ़ी प्रॉब्लम होते हुए नज़र आ रही है। यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि आप दोनों के रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक। यहाँ पे जो है ना बैलेंस की सबसे ज़्यादा कमी है। आपके पर्सन ने आपको जो भी किया है, मतलब कि चीट किया या फिर जो भी किया है, ठीक, जिसकी वजह से आ, ये पर्सन को ये पर्सन को जो है ना बैलेंस नहीं हो पा रहा है, ठीक है। सो, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है। यहाँ पे ये भी कार्ड बता रहे हैं कि आपके पर्सन जो है, जो चीज़ें चल रही हैं, जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, उसको चुपचाप बैठकर, ठीक है, बहुत ही शांत होकर के ये पर्सन देख रहे हैं, ठीक, ये पर्सन देख रहे हैं और यहाँ पे ये भी देख रहे हैं, ये पर्सन जानते हैं कि आप भी अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस इनसे हाइड कर रहे हो, इनसे जो है अपनी सिचुएशन को जो है बताना नहीं चाहते हो, आप इनसे छुपाना चाहते हो इनकी अपनी सिचुएशन, जिसकी वजह से ये पर्सन सोच रहे हैं कि हाँ शायद जो है आप भी आप भी ज़्यादा तकलीफ़ में हो। ये पर्सन ये भी दिख रहे हैं कि आपको काफ़ी ज़्यादा भरोसा है इस पर्सन के ऊपर, काफ़ी ज़्यादा फेथ रखी है आपने इस पर्सन के ऊपर, लेकिन इस पर्सन ने आपका भरोसा तोड़ दिया, ठीक है, आपका भरोसा तोड़ करके यहाँ पे ये पर्सन या तो किसी और पे भरोसा करने लगे या किसी और के साथ रिलेशनशिप में चले गए, क्योंकि यहाँ पे रिजेक्शन आपको मिला है, आपके पर्सन को मिला है, जिसकी वजह से दोनों को तकलीफ़ हुई है और दोनों अभी सेपरेशन में चल रहे हो। काफ़ी टाइम से, लॉन्ग पीरियड से आप दोनों आप दोनों जो है आ, जो है कुछ टाइम से पहले हो सकते हैं कुछ लोग कि अभी हाल फिलहाल आप लोग का नो कॉन्टैक्ट है, लेकिन आप लोगों का रिलेशन काफ़ी पुराना हो सकता है और कुछ लोग काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ पे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, जो कि मुझे नज़र आ रहा है। आप डेस्टिनी यानी कि डिवाइन टाइमिंग का इंतज़ार करते हुए नज़र आ रहे हो, ठीक है।
यहाँ कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके जो पर्सन है काफ़ी जो है ना एक अनबैलेंस्ड सा फील कर रहे हैं एकदम से, जैसे कि इन्होंने कोई चोरी कर ली हो, कुछ बुरा कर दिया हो, कुछ कुछ गलत कर दिया हो, इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे दिख रही है। इसीलिए ये पर्सन जो है आपका दिल जो है, मैंने पहले भी दिखाया था आपका कार्ड, यहाँ पे जो है ना ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ फील कर रहे हैं और ये पर्सन रिग्रेट फील करते हुए दिख रहे हैं और आपसे माफ़ी मांगते हुए भी नज़र आ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये कार्ड मुझे बता रहे हैं। चलो TAROT कार्ड से भी देख लेते हैं क्या है आपके लिए। ठीक है, प्लीज़ गाइड कीजिए। आज candle wax reading नहीं आई है, सो माफ़ी चाहूँगी उसके लिए, लेकिन candle wax reading आपको मिलेगी, कल मिलेगी। प्लीज़ गाइड कीजिएगा। देखते हैं कार्ड्स क्या निकल के आते हैं हमारे पास। ओके, देख लेते हैं। चलो okay, so bottom of the deck है एस ऑफ सॉर्ड्स। ठीक है, एस ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है bottom of the deck. So यहाँ पे जो कार्ड है सबसे पहले तो ये मुझे सक्सेस का कार्ड बता रहा है। आपके पर्सन आपके साथ जो है रिलेशनशिप में सक्सेस चाहते हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है सोच रहे हैं कि कैसे मिलेगी इस रिलेशनशिप में सक्सेस, कैसे मिलेगी हम दोनों के रिलेशनशिप को ये एक नया आयाम, एक नया जो होता है ना कि न्यू बिगनिंग है ना, कैसे मिलेगा। ठीक, तो आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा सोचते हुए नज़र आ रहे हैं और ये दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन के अंदर काफ़ी ज़्यादा इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं, आपके साथ ज़्यादा कनेक्ट हैं ये पर्सन, लेकिन उतना ज़्यादा दिखाते नहीं होंगे ये पर्सन। मुझे जहाँ तक नज़र आ रहा है कि ये पर्सन नहीं दिखाते होंगे। ठीक, और ये पर्सन हमेशा ही फीलिंग्स को हाइड करते रहते होंगे। यहाँ की एनर्जी मुझे ये नज़र आ रही है। काफ़ी ज़्यादा इनकी जो एक है तो होता है ना कि हाँ चलो फिर से शुरुआत करते हैं, पीछे की चीज़ें भूल जाते हैं, एक न्यू बिगनिंग ही करते हैं, तो वो वाली एनर्जी नज़र आ रही है। चलो कार्ड्स देख लेते हैं कि क्या कार्ड्स आए हैं। फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है, एरीज लियो सैज आपके पर्सन का साइन हो सकता है। द टावर है, six of swords, Gemini, Libra, Aquarius, again page of swords, Four of cups again यहाँ पे देख लो, यहाँ पे रिजेक्शन का कार्ड है और यहाँ पे फोर ऑफ कप्स का कार्ड है। Nine of swords, the empress and है मेरे पास यहाँ पे द मून का कार्ड, ठीक है। आप दोनों के रिलेशनशिप में जो है ना, पहले तो दिख रहा है कि आप दोनों के रिलेशनशिप में थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट रही है, आप दोनों के रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा एक टॉक्सिक सा रिलेशन रहा है, ठीक है। काफ़ी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन जो है ना आप दोनों की हो चुकी है। आपके पर्सन और आप दोनों बिल्कुल भी नो कॉन्टैक्ट जोन में हो, ठीक है। यहाँ ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पर्सन ने आपको बहुत प्यार किया, बहुत फीलिंग्स दी, आपको बहुत इमोशनल जो है ना एक अटैचमेंट फील करवाया, आपको आपके साथ काफ़ी अटैच फील भी हुए हैं ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन ने जो है नाटक किया, नहीं, इनकी फीलिंग्स रियल थी, इनकी फीलिंग्स रियल हैं। लेकिन लेकिन क्या है यहाँ पे, यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन ने कुछ गलतियाँ की हैं, उसी का अफसोस यहाँ पे इस पर्सन को हो रहा है, ठीक है। ये पर्सन का दिखता है कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ में है, आपसे काफ़ी ज़्यादा लड़ाई भी हुई, बहस भी हुई, काफ़ी बहसबाजी हुई है, काफ़ी पेनफुल रहा है ये सारी प्रॉब्लम। काफ़ी मुझे नज़र आ रहा है ना कि ये पर्सन ये दिख रहे हैं, मतलब कि ये सोचते हुए नज़र आ रहे हैं कि जो आप दोनों के बीच में अचानक से ये सेपरेशन आया है, अचानक से जो आपने सोचा भी नहीं, इस पर्सन ने भी नहीं सोचा, लेकिन अचानक से जो ये सेपरेशन आया है, ठीक है, इसका जो है ना मुझे नज़र आ रहा है कि इस वजह से आपके पर्सन को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, काफ़ी ज़्यादा रिग्रेट फील हो रहा है। और आपके पर्सन, ठीक है, आपके पर्सन का मुझे नज़र आ रहा है कि काफ़ी जैसे होता है ना कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे फेस करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक। यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है, यहाँ पे दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं बहुत ज़्यादा आपके पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा एक होता है ना कि आ, जैसे कि रात को नींद नहीं आना, रात को नींद नहीं आना और काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ फील करना, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा खुद को रिग्रेट फील करना, ठीक है, यहाँ पे ये पर्सन का नज़र आ रहा है, ठीक। और यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन ना चाहते हुए भी क्यों आपके साथ कनेक्ट हो जाते हैं। ये पर्सन को ऐसा भी लगता है कि ये आपके साथ ऐसे क्यों बार बार कनेक्ट हो जाते हैं, बार बार क्यों ऐसे जो है ये बार बार दूर जा कर के जो है तकलीफ़ जो है तकलीफ़ देते हैं आपको और ख़ुद भी तकलीफ़ में होते हैं, ये पर्सन बार बार सोच रहे हैं। यहाँ पे क्या है कि ये पर्सन जैसे कि आप दोनों के साथ आ, होता है ना कि दोनों ने एक दूसरे को तो ब्लॉक करके रखा है, लेकिन दोनों ही एक दूसरे को देखते रहते हो, दोनों ही एक दूसरे को जो है ना एक जैसे होता है ना कि नज़रें बनाए हुए रखते हो, सोशल मीडिया पे चेक करते रहते हो कि हाँ कौन कब ऑनलाइन है, कब कौन ऑनलाइन नहीं है, किससे बातें हो रही है, किससे चैटिंग हो रही है आपकी, ठीक। तो यहाँ पे ये वाली एनर्जी नज़र आ रही है कि काफ़ी ज़्यादा वो वाली एक होती है ना जैसे कि रिग्रेट फील होना और देन रियलाइज़ हो होना कि हाँ मैं गलत था, तो अब क्या है कि धीरे धीरे शुरुआत होनी स्टार्ट होना, तो वो ये पर्सन की नज़र आ रही है, इस पर्सन की एनर्जी नज़र आ रही है कि ये पर्सन जो है ना अब चाहते हैं ये धीरे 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 करके आपके करीब आने की कोशिश करना, ठीक। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है कि आपके लिए स्टैंड लेने के बारे में भी सोच रहे हैं ये पर्सन, और यहाँ पे आपके पास वापस आने के बारे में भी सोच रहे हैं ये पर्सन। ये पर्सन नहीं चाहते हैं कि आपसे दूर हो, लेकिन हालात कुछ ऐसे हैं, सिचुएशंस कुछ ऐसी हैं कि ये पर्सन को दूर होना पड़ रहा है, ठीक है। हालांकि ये पर्सन की चाहत तो नहीं है कि आपसे दूर रहे, क्योंकि यहाँ पे जो है रात को रोना, तकलीफ़ होना, ठीक तरीके से जो है खाना नहीं खाना, ठीक तरीके से जो है ना यहाँ पे नहीं रहना, है ना, तो वो जो है ना काफ़ी ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन दे रहा है आपके पर्सन को। आपके तरफ इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन फील हो रहा है। ये पर्सन चाहते हैं आपके साथ फिज़िकल रिलेशन बनाना। यहाँ पे ये पर्सन सोचते हैं, ठीक है, आपके साथ तो जो, जो जस्टिस नहीं किया है इस पर्सन ने, ठीक है, ये पर्सन को अब जस्टिस करना है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने क्रॉस रोड पे खड़े रहकर थर्ड पार्टी की वजह से, ट्रस्ट इश्यूज़ की वजह से आपके ऊपर, ठीक है, आपके करेक्टर पे उंगली उठाई या फिर आपको बोला कि हाँ तुम यहाँ गलत थे, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये मुझे चीज़ें नज़र आ रही हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं आपको लेकर के थोड़ा बहुत, ठीक है, थोड़ा बहुत मुझे यहाँ पे आ, जो होता है ना कि हाँ रिग्रेट फील होना और फिर माफ़ी मांगना, ये मुझे नज़र आ रहा है इस पर्सन का कि ये पर्सन सोच रहे हैं कि मुझे माफ़ी मांग लेनी चाहिए, मुझे रिग्रेट फील हो रहा है जिस तरह से, तो इस तरीके से मैं नहीं चल सकता अपनी लाइफ में, ठीक है। सो, यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है। चलो और कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं और कुछ कार्ड्स आपके, प्लीज़ गाइड कीजिए। हीलिंग फैमिली इश्यूज़, ठीक है, आप दोनों के बीच में फैमिली इश्यूज़ है, ठीक है, और उसको हील करना पड़ेगा, ठीक। यहाँ पे दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में फैमिली इश्यूज़ हैं और उसको हील करने की ज़रूरत है। आप जैसे हील करो, ठीक है, आपको हीलिंग करनी है या फिर किसी से करवानी है, आप करवा सकते हो। मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि आपको जो फैमिली में प्रॉब्लम आ रही है ना, उसको कम से कम उसको ख़त्म करो, ठीक है। यहाँ पे let's Let your friend help you. So आपका कोई फ्रेंड हेल्प कर सकता है इस रिलेशनशिप को, आपके पर्सन के साथ जो रिलेशनशिप है आपका उसको सही करने में। कोई भी फ्रेंड हो सकता है, कोई अदर फ्रेंड हो सकता है, इसकी वजह से आपका रिलेशनशिप सही हो सकता है, ठीक है, उनकी एक हेल्प करने की वजह से। तो आप दोनों के बीच में जो है रिलीजन प्रॉब्लम हो सकता है, कास्ट इशूज़ हो सकते हैं, आपके पर्सन की फैमिली आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही होगी या आपकी फैमिली उनको एक्सेप्ट नहीं कर रही होगी, क्योंकि यहाँ पे कास्ट अलग है, रिलीजन अलग है, तो यहाँ पे वही है कि प्रॉब्लम होती है, ठीक है। सो इसकी वजह से जो है ना ये लोग एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं, ठीक। ओके, सो आप लोग जो है दोनों डिवाइन टाइमिंग का वेट करते हुए नज़र आ रहे हो, दोनों ही के दोनों ही दिख रहा है, जैसे कि डिवाइन टाइमिंग के इंतज़ार में हो कि हाँ डिवाइन टाइमिंग जब भी आएगी तब हम दोनों का कनेक्शन फिर से बनेगा। सोलमेट, आप दोनों एक दूसरे के सोलमेट भी हो, ठीक है। आप दोनों एक को एक को एक दूसरे का आ, मैं देख पा रही हूँ कि अट्रैक्शन भी होता है, आप दोनों को एक दूसरे के लिए काफ़ी ज़्यादा फील भी होता है, दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं। और यहाँ पे वही है कि दोनों एक दूसरे के सोलमेट हो, दोनों एक दूसरे के सोलमेट कनेक्शन में मुझे नज़र आ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली ये नज़र आ रहा है मुझे। सो, मैं यही देख पा रही हूँ आपके लिए। तो ये रही आपकी रीडिंग, ठीक है। आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं अभी इस वक्त। सो, काफ़ी जल्दी जल्दी में मैंने बोला, आई थिंक अगर आपको लगा हो कि जल्दी जल्दी है तो थोड़ा सा स्पीड आप लोग कम कर लेना और उसके बाद देखना, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगली रीडिंग में। और गाइज ब्रेसलेट की बुकिंग लगातार चल रही है, जल्दी जल्दी फटाफट बुक करवा लीजिए ताकि मैं भी एनर्जाइज करके आपको और दे सकूं, ठीक है, और आप भी इसका लाभ जल्दी से जल्दी उठा सको। <laughs> सो मिलते हैं अगली रीडिंग में, बाय बाय।